बहुत बहुत स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे इस यूट्यूब चैनल पर। मैं हूं दिलीप कुमार उपाध्याय और जी हां, आज हम डिस्कस करने वाले हैं direction एंड डिस्टेंस के कुछ बेहतरीन कॉन्सेप्ट। होप सो अगर आप लास्ट तक मेरे साथ इस video में बने रहते हैं तो डेफिनेटली आप इन क्वेश्चंस के आंसर बिना किसी कॉपी पेन के सीधे सीधे सॉल्व करके दे सकते हैं, ठीक है ना। सो video को स्किप बिल्कुल मत करिएगा, थोड़ा सा सेशन है, ज्यादा बड़ा सेशन नहीं है, ज्यादा लंबा सेशन नहीं है। आपकी ये 10 से 15 मिनट आपको डेफिनेटली इन टाइप के क्वेश्चंस में बीस्ट बना देंगे, कॉन्कर कर सकते हैं आप इन क्वेश्चंस को। होप सो। देखिए जो हमारा पहला टाइप है, मैं सीधा चलता हूं टॉपिक के ऊपर, और हमारा जो पहला टाइप है उसमें हम डिस्कस करेंगे उन क्वेश्चंस के बारे में जिनमें केवल डायरेक्शंस के बारे में डिस्कशन किया जाता है, यानी कि क्वेश्चन में ही डिमांड होता है कि बताइए ये किस दिशा में होगा, किस दिशा में नहीं होगा। Only they are talking about the directions, right. So देखिए हमारे पास जो पहला टाइप ऑफ क्वेश्चन है, कुछ इस तरीके से क्वेश्चंस आपने एग्जाम में डेफिनेटली देखे होंगे और बहुत सारे बच्चे मुझसे डिमांड करते हैं कि सर अगर इस तरीके का क्वेश्चन हमारे सामने आता है तो उसे कैसे डील किया जाए। तो देखो सबसे पहले मैं इस क्वेश्चन के बेसिक कॉन्सेप्ट की बात करता हूं और फिर हम इसे चुटकियों में कैसे उड़ा सकते हैं उसकी बात करेंगे, ठीक है। तो देखो बेसिक कॉन्सेप्ट इतना सा है, अभी इस क्वेश्चन को भूल जाओ, पहले बेसिक कॉन्सेप्ट की बात कर लेते हैं। बेसिक कॉन्सेप्ट में हम एक चीज जानते हैं कि अगर मान लीजिए कि मेरा जो फेस है वो नॉर्थ की तरफ है, राइट, और मैं एक बार दाएं मुड़ा, मैंने आपसे कहा कि मैं एक बार राइट टर्न लिया तो मेरा फेस इस direction में हो जाएगा, ऑब्वियस सी बात है। मैंने कहा एक और बार मैं राइट मुड़ा तो मेरा फेस जो है वो घूम करके यहाँ कहाँ साउथ की तरफ हो जाएगा, ये आप जानते हैं। जैसे नॉर्थ हम अप साइड मान करके चल रहे हैं कि ये हमारा नॉर्थ है, हमने एक राइट टर्न लिया तो ये ईस्ट में पहुंच गया होगा, ऑब्वियस है ना। और एक और बार टर्न लिया तो ये साउथ चला गया होगा, यानी कि दक्षिण में पहुंच चुका होगा। इसके बाद अगर मैं कहूं एक बार और टर्न लिया, यानी कि एक यहां पर हुआ है टर्न, एक यहां पर, दो बार टर्न ले चुके हैं ऑलरेडी, एक बार और राइट में टर्न लिया हमने तो ये यहां पर कहां पहुंच जाएगा, वेस्ट में पहुंच जाएगा पर्सन। और अगर मैं गलती से एक और बार राइट टर्न ले लूं तो ये वापस कहां आ गया, नॉर्थ में इसका फेस हो जाएगा। यानी अगर मैं साफ और शुद्ध भाषा में कहूं कि मैं चार बार राइट टर्न लेने के लिए अगर मैं कहता हूं तो चार बार राइट टर्न का मतलब होता है मुझे कहीं भी टर्न लेने की आवश्यकता नहीं है, जिधर मेरा फेस था उधर ही मेरा फेस रहेगा। डिस्टेंसेस की बात हो नहीं रही है क्योंकि डायरेक्शंस की बात हो रही है, सो डिस्टेंस से कोई फर्क पड़ेगा भी नहीं, राइट और not. So again repeated, अगर मैं किसी भी एक दिशा में चार बार घूम जाता हूं, चाहे मैं चार बार राइट घूमूं चाहे मैं चार बार लेफ्ट घूमूं, मुझे कहीं भी घूमने की जरूरत नहीं है, मेरा चेहरा उसी direction में होगा जहां पर मेरा इनिशियली फेस था। ये बात क्लियर है? अगर ये बात आपको आती है तो मैं थोड़ा सा और इसमें ऐड करता हूं। अगर मैं आपसे चार बार राइट न कह करके मैं आपसे कहता कि सर आप पाँच बार राइट घूमो, है ना, कितना घूमना है, पाँच बार राइट घूमना है। तो क्या कर सकते थे, या तो आप बेसिक पाँच बार पूरा टोटल घूम सकते थे, या फिर अगर आपको पता है कि सर चार बार राइट घूमने का मतलब है कहीं नहीं घूमा, है ना, तो मैं इसमें से चार और एक के फॉर्मेट में अगर मैं इसे अलग कर दूँ पाँच को, तो इस चार बार का मतलब है कहीं नहीं घूमना, है ना, और इस एक बार राइट का मतलब मुझे बस जानना है कि एक बार राइट का मतलब क्या है, यानी एक बार राइट टर्न लेकर के मैं कहाँ पहुँच गया, बस इतना सा मुझे पता करना था। यानी कि मुझे पाँच बार राइट घूमने की जरूरत नहीं है, मुझे सिर्फ एक बार राइट घूमने की जरूरत है। अगर मैं यहाँ आपसे कहता कि कोई भी कैंडिडेट है वो नौ बार लेफ्ट घूमा, कहा नौ बार लेफ्ट घूमा, तो प्यारे बच्चों जैसा कि अभी तक हमें पता चल चुका है कि चार बार एक दिशा में घूमो या आठ बार घूमो, यार भाई आठ का मतलब क्या है, चार चार के दो बार, है ना, सिंपल सी बात है। इज दैट क्लियर और नॉट, हाँ या ना? देखो चार बार राइट घूमो, आठ बार राइट घूमो, बारह बार राइट घूमो, सोलह बार राइट घूमो, बीस बार राइट घूमो, चौबीस बार राइट घूमो, इनको घूमने का कोई मतलब है ही नहीं, इतना ज्यादा घूमना भी नहीं है, बट इनका मतलब कुछ है भी नहीं, है ना। तो नौ बार लेफ्ट को क्या मैं आठ बार लेफ्ट प्लस एक बार लेफ्ट लिख सकता हूँ, हाँ या ना? और आठ बार लेफ्ट का मतलब है कहीं नहीं घूमना, यानी सिंपल मुझे नौ बार लेफ्ट घूमने की बजाय सिर्फ एक बार लेफ्ट टर्न कराना था, हाँ या ना। यानी इसी कॉन्सेप्ट को अब अप्लाई करेंगे हम एक दूसरे तरीके से। क्या है वो दूसरा तरीका? सिंपल वे है, बहुत ज्यादा क्रिटिकल नहीं है। सी, जब भी हमें कोई भी बड़ी एंटिटी बोली जाएगी, जैसे ये पाँच सौ छिहत्तर बार है, है ना, तो प्यारे बच्चों हमें इसमें चार का भाग दे करके हमेशा हर एक वैल्यू में जितनी बार ज्यादा से ज्यादा बोला जाए उतनी बार जो संख्या दे रखी हो उसमें हमें चार का भाग दे करके सिर्फ रिमाइंडर चेक करना है। जैसे मैं क्या कर रहा था, नौ बार लेफ्ट का मतलब क्या हमने निकाला था, एक बार लेफ्ट निकाला था। कैसे? अगर मैं चाहता तो इसको चार से भाग देता और कितना शेष बच रहा है, कितना शेष रिमाइंडर कितना बच रहा है, केवल उस पर फोकस करो, भाग कितनी बार जा रहा है उस पर नहीं, सिर्फ रिमाइंडर पर फोकस करना है, शेष कितना बचा। तो देखो चार का भाग अगर मैं नौ में देता तो भाग तो दो बार जाता, लेकिन शेष कितना बचता, एक शेष बचता कि नहीं बचता, हाँ या ना। और ये किस Direction में था, लेफ्ट में, तो मैंने इसका मतलब क्या रख लिया है, एक बार लेफ्ट रख लिया है। बहुत सिंपल वे, आसान वे, हाँ या ना। तो देखो हर क्वेश्चन पर हमें यही कॉन्सेप्ट लागू करना है और आसानी से इस क्वेश्चन को आंसर कर सकते हैं। चलिए आइए क्वेश्चन की तरफ देखते हैं क्या है। A person was going in south direction, यानी कि कोई व्यक्ति है जो साउथ Direction में यानी दक्षिण की दिशा में जा रहा था। He turned 576 times to his left and then he turned 123 times to his right. यानी कोई व्यक्ति फिर जो है वो पाँच सौ छिहत्तर बार अपनी बाईं ओर मुड़ा है और उसके बाद में फिर उसने एक सौ तेईस बार राइट टर्न लिया है।
राइट। अब चूंकि हम अभी ये जान चुके थे कि सर हमने अभी पता किया कि भाई इतनी बार घूमने का मतलब तो कोई बनता ही नहीं है, तो मैं क्या करूंगा कि मैं इस संख्या में चार का भाग दूंगा, राइट। और चार का भाग देने के बाद में मैं बस ये देखूंगा शेषफल कितना बचा। लेकिन यहां भी एक एडिशनल आपके पास एक कॉन्सेप्ट है प्यारे बच्चों कि आपको पूरी संख्या में भाग नहीं देना। हम जानते हैं मैथमेटिक्स के फॉर्मेट के अकॉर्डिंग हम जानते हैं कि चार की भाग देने की प्रोसेस कुछ ऐसी है कि लास्ट के दो अंकों में जितनी बार भाग देने पर जितना शेष बचेगा, यानी जितना शेष बचेगा लास्ट दो अंकों में उतना ही उस पूरी संख्या में भाग देने पर शेष बचेगा, ये हम सब जानते हैं, राइट और नॉट। तो मुझे पूरी संख्या नहीं देखनी है, हमेशा लास्ट के दो अंकों पर फोकस करना है। बकाया यहाँ कुछ भी दे रखा हो मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। यानी 76 में अगर मैं चार का भाग दूंगा तो प्यारे बच्चों उन्नीस सौ के छिहत्तर होते हैं। सिंपल सी बात है, हम जानते हैं कि कोई भी शेष नहीं बचेगा, चार का भाग इसमें पूरा पूरा चला जाएगा। और अगर जीरो शेष बच रहा है, मतलब कुछ भी शेष नहीं बच रहा है तो जीरो कह सकते हैं। जीरो शेष बच रहा है, इसका अर्थ यह है कि आपको कहीं भी उसे घुमाने की जरूरत नहीं है, वो एज इट इज अपना सेम direction ही रहेगा। मतलब अगर वो दक्षिण में जा रहा था और उसके बाद पांच सौ छिहत्तर बार वो बाएं घूमा या पांच सौ छिहत्तर बार दाएं घूमा, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, वो दक्षिण में ही अभी उसका फेस होगा। Is that clear? सो इस एंटिटी को ऐसे एलिमिनेट कर दिया, कहानी खत्म। आगे चलते हैं, एक सौ तेईस बार वो दाईं ओर मुड़ा है, तो प्यारे बच्चों अगेन एक सौ तेईस के लास्ट के दो अंकों पर फोकस कर लो, चार का भाग दिया, कितना शेष बचा, तीन शेष बचा, हाँ या ना। किधर जा रहा था, राइट की ओर जा रहा था, मैंने थ्री राइट रख लिया, कहानी इसकी भी खत्म हो गई, ठीक है। आगे चलते हैं, अंत में वो पैंतालीस बार दाएं मुड़ने से पहले, यानी कि फोर्टी फाइव टाइम्स कहाँ राइट टर्न ले रहा है, हाँ या ना। हालांकि कौन पहले ले रहा है कौन बाद में ले रहा है कोई फर्क ना पड़ता यार, बिंदास चलो। मुझे भी पता है कि उसने बाएं मुड़ने से पहले इतनी बार टर्न लिया है, तो पहले टर्न एक्चुअली ये लिया है, तो आप चाहें तो इसको भी कर लो तो भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा, है ना। तो अगर आप वैसे करना चाहते हो कि नहीं सर पहले तो हमें जैसे विधिवत कहते हैं ना कि हम तो ऑर्थोडॉक्स टाइप चीजें हैं, जो बोला है हम उसको फॉलो कर रहे हैं बस। तो देखो सात सौ उनतीस बार पहले मुड़ा है वो, कहाँ, बाईं ओर, ठीक है ना। सात सौ उनतीस फोकस करो प्यारे बच्चों, उनतीस लास्ट में ट्वेंटी नाइन, ट्वेंटी नाइन पे अगर मैं फोकस करूं, चार का भाग दूंगा तो केवल एक शेष बचेगा। और ये किधर था, लेफ्ट की ओर, बस मैंने रख दिया एक लेफ्ट, यानी इसको हटा के मैंने सिर्फ एक लेफ्ट रख दिया। अब ये पैंतालीस बार था, बोलो बोलो बोलो, पैंतालीस बार दाएं मुड़ा है, हाँ या ना। तो पैंतालीस बार का मतलब फिर से निकालो, चार का भाग दो, कितना शेष बचा, कितना शेष बचा, कितना शेष बचा, उस चीज को चेकआउट करो। तो आप कहेंगे सर एक शेष बचेगा, ग्यारह चौके चौवालीस होते हैं, एक शेष बचेगा, यानी एक हमें कहा दाएं मतलब राइट, एक राइट मोड़ना है बस। यानी कि हमारा कोई एक पर्सन है वो दक्षिण की ओर जा रहा है और अब हमारे पास एक सिंपल भाषा आ गई, वो तीन बार राइट मुड़ा है, एक बार राइट मुड़ा है, फिर एक बार लेफ्ट मुड़ा है। अब उसका चेहरा बताना है। तो क्वेश्चन बहुत छोटा हो गया आपके लिए। अच्छा, इसको भी और शॉर्ट करना है प्यारे बच्चों, जरा देखना, राइट राइट एक जैसे होते हैं, ये आपस में जुड़ जाते हैं, लेफ्ट लेफ्ट वाले से घटते हैं, मतलब राइट लेफ्ट एक दूसरे को एलिमिनेट करते हैं। दो बार राइट हो, दो बार लेफ्ट हो, तो ये एक दूसरे को काट देंगे क्योंकि ये अपोजिट एंटिटी है, ठीक है। अब सुनो, तीन राइट और एक राइट, ये दोनों जुड़ेंगे, कितना हो गया भाई, चार राइट हो गए। और सर जी अभी आपने बताया था चार राइट का मतलब तो कुछ भी नहीं होता, तो यानी इन दोनों का मतलब कुछ है ही नहीं, इन दोनों को आप कंबाइंड में क्रॉस कर दो, खत्म कर दो, हाँ यार। अब क्या बचा यार, और छोटी क्वांटिटी हो गई। आपका कोई एक पर्सन है, वो कहाँ जा रहा है, साउथ की तरफ जा रहा है, दक्षिण की ओर जा रहा है, साउथ की ओर जा रहा है, हाँ या ना। और प्यारे बच्चों अब उसे घट पिट करके हमारे पास एक ही वैल्यू बची है कि वो बस एक बार लेफ्ट घूम जाए, उसका फेस हमें पता चल जाएगा। यानी इतनी सब एंटिटी की जगह पर हम सिर्फ एक छोटी सी एंटिटी को टर्न करा रहे हैं, यानी एक बार लेफ्ट। और लेफ्ट का मतलब हमेशा ध्यान रखा करो प्यारे बच्चों, लेफ्ट का मतलब होता है एंटी क्लॉकवाइज, अगर आपको डाउट है तो। लेफ्ट का मतलब क्या होता है, एंटी क्लॉकवाइज, यानी घड़ी की विपरीत दिशा। और राइट का मतलब क्या होता है, राइट का मतलब होता है हमेशा क्लॉकवाइज, ठीक है। इसको हम दक्षिणावर्त बोल देते हैं, आ, हिंदी में इसको वामावर्त बोल देते हैं हिंदी में, ठीक है। लेफ्ट को वामावर्त और राइट को दक्षिणावर्त। फिलहाल हमारे पास अगर मैं बात करूं तो एक बार लेफ्ट मोड़ना है, यानी कि यहां पर उसका फेस है। एंटी क्लॉकवाइज में आप चल सकते हो अगर आपको दिक्कत होती है तो, वरना आप सीधा सीधा बता सकते हो सर एक बार लेफ्ट टर्न लेगा तो वो यहाँ पहुंच जाएगा, यानी कि अब उसका चेहरा किधर हो गया, ऑब्वियस उसका चेहरा हो गया ईस्ट में, यानी आप आंसर कर सकते हो ऑप्शन सी। उम्मीद करता हूं पूरा कॉन्सेप्ट आपको इस एक क्वेश्चन के माध्यम से समझ में आ गया होगा। अब इस पर कोई भी आपको क्वेश्चन दिया जाए आप आसानी से उसे एलिमिनेट कर सकते हो। क्लियर है? चलो तो फिर सीधा सीधा चलते हैं क्वेश्चंस की ओर। और अगला क्वेश्चन आपको पहले पॉज करना है। पॉज करने के बाद में देखो इस क्वेश्चन को पॉज कर लो। पॉज करने के बाद मैं तो यहाँ पर कंटिन्यूअस बता रहा हूं, आप पॉज करने के बाद अपने आंसर और मेरे आंसर को मैच कर लीजिएगा, ठीक है। चले तो Chirkut was going in north east direction. अब देखो यहाँ पे नॉर्थ ईस्ट इंग्लिश में नॉर्थ ईस्ट है और हिंदी में ये हमने दक्षिण दे रखा है। कोई दिक्कत नहीं है प्यारे बच्चों, मैंने ये जानबूझ करके किया है ताकि हिंदी के लिए हिंदी के अकॉर्डिंग बता दूं, इंग्लिश के अकॉर्डिंग आपके पास एक और क्वेश्चन हो जाएगा। तो पहले मैं हिंदी के अकॉर्डिंग बता दे रहा हूँ और फिर हम इसे इंग्लिश के अकॉर्डिंग करेंगे। आंसर दोनों से डिफरेंट आएंगे, बट डोंट वरी, आंसर दोनों से डिफरेंट इसलिए आएंगे क्योंकि यहाँ पर जो कैंडिडेट है वो दक्षिण की ओर जा रहा है, यहाँ पर नॉर्थ ईस्ट की ओर जा रहा है, ठीक है। कोई दिक्कत नहीं, आपके लिए दो क्वेश्चन बन गए। पहले मैं हिंदी वाले को सॉल्व कर रहा हूँ और फिर हम इंग्लिश वाले को सॉल्व करेंगे, ठीक है। चले तो यहाँ पर एक व्यक्ति जो है वो साउथ की तरफ जा रहा है, दक्षिण की ओर जा रहा है। 633 बार वो अपनी बाईं ओर मुड़ा। 633 प्यारे बच्चों फोकस करो लास्ट के 33 पर, चार का भाग देंगे तो एक शेष बचेगा और ये कहाँ जा रहा था, बाईं ओर, हमने रख लिया लेफ्ट, ठीक है। हटा दिया पूरे 633 को एक लेफ्ट में हमने कन्वर्ट कर लिया। और फिर वह जो है यहाँ आगे गया है इतनी क्वांटिटी, लेकिन हमें इतनी क्वांटिटी टर्न नहीं लेनी है, हमें 42 को देखना है। 42 का मतलब क्या है प्यारे बच्चों, चार का भाग दो फटाफट, 42 का मीनिंग बताओ मुझे। तो आप कहेंगे सर 42 का मीनिंग है दो, है ना। चार का भाग देंगे दस बार जाएगा, लेकिन दो शेष बचेगा। हमें शेष पर फोकस करना है, भाग कितनी बार गया इस पर फोकस नहीं करना। यानी इसका मतलब हुआ दो, क्या दो राइट।
है ना, क्योंकि ये राइट की तरफ टर्न बोला गया है। ओके, आगे देखें तो प्यारे बच्चों हमारे पास है एंटिटी डबल फाइव डबल वन, लेकिन हमें फोकस करना है डबल वन पर। चार का भाग देंगे तो तीन शेष बचेगा और ये किधर था, लेफ्ट की ओर, है ना। तो ये हो गया हमारे पास थ्री लेफ्ट, राइट और नॉट। इसके बाद देखो प्यारे बच्चों यहाँ पर है हमारे पास एक बड़ी एंटिटी बोली गई है, लेकिन हम फाइव फोर ही फोकस करेंगे। अब देखो फाइव फोर पर अगर हम फोकस करें तो चार का भाग देते हैं तो तेरह चौके बावन होते हैं प्यारे बच्चों, दो शेष बचेगा, हाँ या ना। दो शेष किधर, दो बाईं ओर, है ना, दो कहाँ मुड़ेगा, बाईं ओर मुड़ेगा, कोई दिक्कत नहीं, दो बाईं ओर यानी कि दो लेफ्ट, हाँ या ना। और देखो बस काम खत्म हो गया अब आपका, और कोई टर्न बोला ही नहीं है। तो देखो दो राइट से कट गए, दो लेफ्ट, और तीन लेफ्ट और एक लेफ्ट मिलकर के बन गए चार लेफ्ट, और चार लेफ्ट का मतलब या चार राइट का मतलब आप जानते हैं, मतलब नथिंग, यानी उसका चेहरा कहाँ था प्यारे बच्चों, दक्षिण दिशा में है, तो वो दक्षिण दिशा में ही था, हाँ या ना। तो आपके हिंदी वाले क्वेश्चन के लिए आंसर क्या रहेगा, साउथ ही रहेगा, क्योंकि हमें कहीं मूव करना ही नहीं है। और इंग्लिश वाले के लिए अगर मैं बात करता हूँ, सेम टर्न है प्यारे बच्चों, अगर आप चाहो तो मैं एक बार फिर से इसको कर देता हूँ, हालाँकि बस कुछ इंपैक्ट नहीं पड़ेगा, आपके आंसर में थोड़ा सा हेरफेर होगा, जो यहाँ पर नॉर्थ ईस्ट है वो नॉर्थ ईस्ट ही आंसर रहेगा। अगेन देख लो फटाफट से यहाँ पे, अब आगे से मुझे बार बार बोलना ना पड़े, आपको ऑटोमेटिक समझ में आ जाएगा कि मैं कर क्या रहा हूँ। तैतीस था, एक शेष बचा, किधर, लेफ्ट था, तो हमने यहाँ पे लेफ्ट रख लिया। बयालीस है, कहाँ पे, राइट में, बयालीस का मतलब दो रखेंगे, क्यों रखेंगे भाई, चार का भाग दस बार गया, लेकिन शेष कितना बचा, दो बचा, यानी टू राइट, तो मैंने यहाँ पर टू राइट रख लिया। ओके, आगे देखो तो डबल वन है, डबल वन का मतलब क्या हो गया, थ्री, हाँ या ना, और थ्री कहाँ था, लेफ्ट की ओर, तो यहाँ पे मैंने थ्री लेफ्ट लिख लिया। आगे 54 है, 54 पूरी संख्या पे फोकस नहीं करना है, लास्ट के दो डिजिट पर। 54 का मतलब हो गया टू, और टू किधर प्यारे बच्चों, लेफ्ट की तरफ, राइट और नॉट. तो देखो दो राइट से दो लेफ्ट कट गए, तीन लेफ्ट और एक लेफ्ट मिलकर के कैंसिल हो गए, यानी कि चार लेफ्ट बन गए। चार लेफ्ट का मतलब कहीं नहीं घूमना, यानी इंग्लिश वाले क्वेश्चन के लिए आंसर क्या रहेगा, नॉर्थ ईस्ट ही आंसर रहेगा। तो अकॉर्डिंग टू योर ऑप्शंस दोनों के आंसर अगर आप ध्यान से देखें तो दोनों के आंसर नन ऑफ दीज आएंगे, लेकिन आपके पास दो क्वेश्चन हो गए, राइट। उम्मीद करता हूं कि ये कॉन्सेप्ट अब आपको आसानी से समझ आ गया होगा। इतने बड़े बड़े आप टर्न ले सकते हैं, नॉर्मल हो गया आपके लिए क्वेश्चन। लास्ट के दो डिजिट पर फोकस करना है, चार का भाग देने पर कितना शेष बच रहा है सिर्फ आपको ये बताना है। Is that clear? चलिए तो बढ़ते हैं आगे अगले क्वेश्चन के लिए। यहां पर हमने जो क्वेश्चन रखा है, इस क्वेश्चन के लिए अगर मैं देखूं तो मेरे पास जो टर्न्स है इस बार हमें डिग्रीज में टर्न दे रखे हैं, राइट। कुछ हमें क्लॉकवाइज दे रखे हैं, कुछ हमें एंटी क्लॉकवाइज टर्न दे रखे हैं, कोई दिक्कत नहीं है। देखो राइट का मतलब मैंने क्या बताया था आपको? राइट का मतलब मैंने बताया था आपको क्लॉकवाइज, हाँ या ना। तो मैं यहाँ पर क्लॉकवाइज रख लूंगा एक साइड और एक बार रख लूंगा एंटी क्लॉकवाइज। ऐसा कोई भी क्वेश्चन हो जिसमें एंगल मूवमेंट दे रखा हो, क्या दे रखा हो? एंगल मूवमेंट। चूंकि यहाँ पर लेफ्ट राइट बोला नहीं है, अगर बोलता तो मुझे पक्का पता है सर अब कि राइट का मतलब क्या होता है, क्लॉकवाइज होता है, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर क्लॉकवाइज रखा है, यहाँ पर एंटी क्लॉकवाइज रखा है, ठीक है। ये भी कॉन्सेप्ट बिल्कुल सेम है। क्यों? क्योंकि देखो अगर मैं नॉर्थ की तरफ फेस करके था, मैंने 35 डिग्री क्लॉकवाइज घूमा, 35 क्लॉकवाइज घूमा मान लीजिए, ठीक है, यहां से हम कितना घूमे, 35 डिग्री क्लॉकवाइज, राइट। फिर किसी ने कहा कि सर आप 35 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज घूम जाओ, तो अगर मैं 35 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज घूम जाऊंगा तो वापस उसी ओरिजिनल पोजीशन पर आ जाऊंगा यहां से घूम करके, हाँ या ना। यानी कि 35 क्लॉकवाइज और 35 एंटी क्लॉकवाइज ने एक दूसरे को कैंसिल कर दिया और हम अपनी ओरिजिनल पोजीशन पर एज इट इज बरकरार है, राइट। मतलब क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज को कैंसिल कर देते हैं, अगर इक्वल अमाउंट में है तो वो ऑब्वियस एक दूसरे को क्या कर देंगे, क्या कर देंगे, कैंसिल कर देंगे। गुड, आगे चलते तो क्वेश्चन की बात करते हैं। एक कोई पर्सन था जो कहाँ फेस कर रहा है, नॉर्थ में फेस कर रहा है। फर्स्ट ही टर्न 45 डिग्री क्लॉकवाइज, तो एक काम करिए 45 डिग्री क्लॉकवाइज में से रख लीजिए क्योंकि क्लॉकवाइज एंटिटी बोली गई है। Now he turns 90 degree anti clockwise, तो यहाँ एंटी क्लॉकवाइज में रख लो। कुछ बच्चे क्या करते हैं ना, फेस बनाएंगे, भाई कहाँ था चेहरा, नॉर्थ में था, फिर उसके बाद में 45 डिग्री क्लॉकवाइज घुमाएंगे, फिर एंटी क्लॉकवाइज घुमा 90 डिग्री, तो फिर यहाँ घुमाएंगे, घुमाते रहेंगे यार, इतना एंटिटी मत करो, सिंपल सा नॉर्मली खत्म हो जाएगा। ओके, आगे देखो इसके बाद क्या है, फिर वो घड़ी यहाँ से मैं इंग्लिश में कर रहा था, ओके, तो 90 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज हमने रखा, then 92 degree in clockwise direction, 92 clockwise, चलो यहाँ आ गए। आगे now he turn 45 degree anti clockwise degree, anti clockwise में घुमा है 45 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज, राइट, रख लिया सिंपल वे। आगे देखो फाइनली ही टर्न 135 डिग्री क्लॉकवाइज, यहां से 135 डिग्री क्लॉकवाइज घुमा है, कोई दिक्कत नहीं ना, बस सिंपल वे में। अभी तक हम सिर्फ इस एंगल्स को ही चेकआउट कर रहे हैं। यहां से देखो 45 से 45 एलिमिनेट कर सकते हो, हाँ या ना, और यहाँ 92 और 90 में डिफरेंस देखोगे तो केवल दो आएगा, यानी हमें केवल और केवल यहां पर एक एंटिटी मिल रही है 137 डिग्री, और ये कौन सी direction में है, क्लॉकवाइज। बस आपको इतना चलना है, यानी जहां भी उसका चेहरा था, जैसे नॉर्थ में था, उसको क्या करना है, नॉर्थ में जो चेहरा दे रखा है, उत्तर में जो चेहरा दे रखा है, उससे हमें 137 डिग्री क्लॉकवाइज घूमना है, और आपका जहां भी चेहरा होगा वही आपकी अंतिम पोजीशन रहेगी। अच्छा, यहां पर मैं साथ साथ एक चीज बताता चलूं, कभी-कभी क्या है कि बच्चे जैसे सीधा-सीधा एलिमिनेट करना नहीं चाहते, तो आप एक काम कर सकते हैं। देखो यहां इस सबको समाप्त कर लो, तो ये कितना बना, 135 बना प्यारे बच्चों।
इस सबको समअप करोगे तो देखो पांच दो सात और पांच बारह, राइट, बिल्कुल बेसिक से बता रहा हूँ, बारह कैरी वन, नौ और चार तेरह और तीन सोलह और एक सत्रह, कैरी अगेन वन और टू सेवेंटी टू इसका सम आ गया और वन थर्टी फाइव इसका सम आ गया, हाँ या ना। अब कौन ज्यादा है, तो आप कहेंगे सर ये ज्यादा है, कितना ज्यादा है बस आपको ये पता करना है। तो यहां से क्या करोगे, 135 इसमें से माइनस कर दोगे तब भी आपका 137 बचेगा, और कौन सी direction में बचेगा, क्लॉकवाइज में बचेगा, राइट और नॉट। अब डिपेंड आपके ऊपर करता है कि आप इसे कितना तेजी से एब्जॉर्ब करते हो, कितना तेजी से नहीं करते। यहाँ पे देखो 135 हो रहा था तो मैं सीधा सीधा 135 से इसको एलिमिनेट कर सकता था, तब भी मेरे पास जो एंटिटी बचेगी वो 137 बचेगी, ठीक है। बेसिक से भी कर सकते हो, जैसे चाहो वैसे कर सकते हो। अब, अब आ जाओ, उसका चेहरा कहाँ था, नॉर्थ की तरफ। चलो भाई नॉर्थ की तरफ चेहरा है, हमें चलना है 137 डिग्री, किधर, क्लॉकवाइज में। क्लॉकवाइज बोले तो इस direction में, कितना, 137। अब देखो यहां से यहां तक कितना डिग्री होता है भाई, नॉर्थ अपने पास है ही है, यहां से यहां तक कितना डिग्री होता है, तो आप कहेंगे सर 90 डिग्री होता है, हमें पता है, बताने की जरूरत नहीं है। यहां तक देखो तो कितना होता है 180, जबकि मुझे 180 नहीं जाना, मुझे कितना जाना है, यहां से यहां तक 90 होता है ना, तो यहां से यहां तक अगर मैं टोटल देखूं तो कितना हो गया 180, लेकिन मुझे 180 थोड़ी जाना है, मुझे जाना है 137। तो 137 कहाँ होगा भाई, 90 तक तो सर हम यहाँ आ गए, अब इससे आगे ही आएंगे, यानी कहीं ना कहीं इस पार्ट में रहेंगे, मिड में रहेंगे। और इसे आप कहते हो ईस्ट, इसे आप कहते हो साउथ, और ये इन दोनों के बीच से जा रहा है, इन दोनों के बीच से जा रहा है, तो इसे क्या कहोगे, ऑब्वियस साउथ ईस्ट कहेंगे सर। तो आंसर हो गया हमारा क्या, साउथ ईस्ट। यानी अब उस व्यक्ति का जो चेहरा है वो कहाँ है, साउथ ईस्ट में है, राइट और नॉट, हाँ या ना। तो सिंपल वे में आप आंसर कर सकते हो, डिपेंड अपॉन द सिचुएशंस कि आप कहाँ कैसे, हालांकि ऑप्शंस में नहीं है तो वो टेंशन ना लीजिएगा, क्योंकि ये बच्चा है जो टाइपिंग एरर कर देता है कभी कभार, तो इट हैपन्स, बट मैं कह रहा हूँ कि साउथ ईस्ट में आंसर है तो दैट मीन्स वो साउथ ईस्ट में ही आंसर होगा, राइट और नॉट। ऑप्शंस में मत जाओगे सर इसमें से कौन सा आंसर लगाए, तो एक बैंकिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप जानते हैं तो वहां पर एक और ऑप्शन चलता है, दैट इज ऑप्शन ई, जिसे हम कहते हैं नन ऑफ दीज. तो you can understand by this, यहाँ पर एक ऑप्शन शायद उन्होंने नहीं रखा है, that is none of these. Is that clear? क्योंकि शायद इससे पिछले क्वेश्चन में नन ऑफ दीज दे रखा था, बट इसमें उन्होंने हटा दिया। कोई बात नहीं, बच्चे का एरर है, बट हमें क्वेश्चन समझना था और होप्स हो कि वो समझ में आ चुका है अच्छे तरीके से, ठीक है। अगला क्वेश्चन सेम पैटर्न पर है, आपको डिसाइड करना है, आपको बताना है कि इसका आंसर क्या होगा। फटाफट से आ जाओ और एक ऑप्शन जरूर ऐड कर लेना, वही अंतिम option that is none of these, क्योंकि बच्चे ने यहाँ भी मुझे लगता है एरर कर दिया है, ठीक है। तो एक ऑप्शन और ऐड कर लो, that is none of these. तो फटाफट से देख लो क्वेश्चन और फटाफट से आंसर करो भाई, फटाफट से पॉज कर लो फटाफट, और पॉज करने के बाद में अभी इसे कैलकुलेट करो और फिर मुझे बताओगे सर अंत में उसका चेहरा किस दिशा में है, किस दिशा में नहीं है।
ठीक है भाई, चलो तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आप पॉज के बाद आए होंगे। अगर आप एक यू नो एक फाइटर स्टूडेंट है जो पहले खुद करना चाहता है, पहले खुद देखना चाहता है, बाद में सॉल्यूशन देखता है, और कुछ बच्चे ऐसे भी होते हैं जो पहले सॉल्यूशन देखते हैं बाद में खुद करते हैं। नहीं भाई यार, अपने आप को फाइटर बनाओ कि मैं कर सकता हूँ कि नहीं, मैंने सही किया या नहीं किया, उस तरीके से उस क्वेश्चन को देखा करो। चलो तो यहाँ पर अगर मैं देखता हूँ तो I was facing in west, चेहरा का है वेस्ट में है, 90 डिग्री क्लॉकवाइज गया। सबसे पहले 90 डिग्री क्लॉकवाइज, और मैं यहाँ रख लेता हूँ एंटी क्लॉकवाइज, जैसे आप रखना चाहो, डिपेंड ऑन यू। ठीक है, चलो सो 90 डिग्री क्लॉकवाइज रख लिया, 90 degree clockwise, then 135 degree anti clockwise, 135 anti clockwise. पूरा क्वेश्चन भी नहीं पढ़ रहे हैं अपन लोग और सीधा उड़ा दे रहे हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पर पूछा गया है अब उस व्यक्ति का चेहरा किस दिशा में है, ठीक है ना। सो आफ्टर दैट देखो क्या है, then he turn 100.5 degree in clockwise direction, तो 100.5 चलो रख लेते हैं 100.5, ठीक है। Now he turn 200.5 in anti clockwise direction, तो यहाँ से 200.5 इधर टर्न ले लिया, ठीक है। Finally he turn 100 degree in clockwise direction, इसके बाद 100 degree clockwise direction. What direction am I facing now, अब मेरा चेहरा किस दिशा में है, ये उसने क्वेश्चन पूछा है। तो प्यारे बच्चों अभी इससे पहले हमने किया, देखो आ, ये 100 और 100.5 मिलकर के कितने हो जाएंगे, 200.5। तो इससे मैं सीधा सीधा इसे एलिमिनेट कर सकता हूँ, हाँ या ना, यानी ये एंटिटी हट गई हमारे लिए, क्लियर देख लो, हाँ या ना। और अब हमारे पास बचा है 135 इधर और 90 बचा है इधर। तो मैं आपसे पूछूं कि कौन ज्यादा है, तो आप कहेंगे सर एंटी क्लॉकवाइज ज्यादा है। कितना ज्यादा है भाई, कितना ज्यादा है, तो आप कहेंगे सर केवल 45 डिग्री ज्यादा है। कैसे, 135 में से 135 में से अगर मैं 90 माइनस कर दूं तो मेरे पास 45 डिग्री बचेगा। और किस दिशा में, क्योंकि ये ज्यादा कौन है, एंटी क्लॉकवाइज ज्यादा है, राइट। सो मुझे क्या करना है, सिर्फ मुझे इसका रेस्पॉन्स यूज करना है 45 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज, जहां भी मेरा चेहरा था वहां से। सो, अगर मैं देखूं तो फेस मेरा वेस्ट की ओर दिया गया था, वहां से एंटी क्लॉकवाइज मतलब इस direction में कितना चलना है, 45 चलना है। अगर मैं यहां तक पहुंच जाता तो ये साउथ होता, लेकिन ये 90 डिग्री हो जाता, हाँ या ना। ये तो वेस्ट में चेहरा दे रखा था, कोई इशू नहीं। यहां से मुझे 45 चलना है, यानी कि मिड में चलना है, यानी यहां आ जाएंगे, है ना भाई। देखो यहां से अगर मैं 45 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज घूमूंगा तो मैं कहाँ रहूंगा, यहां पर आ जाऊंगा। और ये देखो ये दिशा क्या कहलाएगी कि सर देखो ये तो वेस्ट है और ये साउथ है, तो इनके बीच वाली क्या कहलाएगी, साउथ वेस्ट कहलाएगी। तो south west is the answer and we have option D here. हालांकि मैंने नन ऑफ दीज वाला भी ऐड करवा दिया था, लेकिन आपको यहाँ पर ऑप्शन मिल चुका है south west it is. So you can answer south west for this particular piece of question.
ओके और not okay? Now we have another question. See, फटाफट से और ध्यान से पढ़ना इस क्वेश्चन को, ध्यान से, क्योंकि आप जल्दबाजी में कुछ भी गड़बड़ कर सकते हो। आई नो बहुत तेज दौड़ने की आदत है आपको। सो देखो, इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में कहा गया है a person turns 135 degree anti clockwise direction after walking some distance and walk same distance again he turns 90 degree clockwise, walks same direction and finally he turns 90 degree anti-clockwise and walks uh, the same distance। यानी कि जो डिस्टेंस वो चल रहा है बराबर समान दूरी चलता है, ये हर जगह पर दे रखा है, ठीक है। साथ में यहाँ पर हमें ये नहीं बताया गया इनिशियली कि उसका चेहरा स्टार्टिंग में किस direction में था, ये भी नहीं बताया है, बस उसके टर्न्स बताए हैं। कोई एक व्यक्ति है जो कुछ दूरी चलने के बाद 135 अंश वामावर्त घुमा है, फिर कुछ दूरी चलता है, फिर उसके बाद 90 अंश दक्षिणावर्त घुमा, फिर कुछ दूरी चलता है। यदि अब वो उत्तर की ओर चल रहा है, फाइनली यहां भी बोला गया होगा कि if now he is moving in the north direction, in which direction did he start to walk. अगर अब वो कहां चल रहा है, अब वो इतने सारे टर्न के बाद में उत्तर की ओर चल रहा है, तो उसने यात्रा किस दिशा में स्टार्ट की थी, राइट। तो आप सोच रहे होंगे कि सर अब तो ये तो उल्टा कर दिया। हाँ बिल्कुल, उसने उल्टा पूछा है और कैसे भी घुमा के पूछ सकते हैं, वो उनके ऊपर डिपेंड करता है, राइट। सो देखो फटाफट से आ जाओ हमारे पास, हम पहले इन एंगल्स को न्यूट्रलाइज कर लेते हैं, यानी कि जो एंगल्स हैं उनका एक न्यूट्रल फेज जान लेते हैं कि एक्चुअल में इतना सब टर्न लेने की पीछे सिंपल सी टर्मिनोलॉजी है क्या। सी 135 एंटी क्लॉकवाइज है तो मैं यहाँ पर एंटी क्लॉकवाइज रख लेता हूँ, यहाँ क्लॉकवाइज रख लेता हूँ, ठीक है, समझ जाओगे इतने से। 135 एंटी क्लॉकवाइज था तो मैंने 135 एंटी क्लॉकवाइज रख लिया। इसके बाद उसने टर्न लिया है 90 डिग्री क्लॉकवाइज, तो मुझे कोई फर्क ना पड़ता, मैं 90 डिग्री क्लॉकवाइज में गया सीधा, आगे बढ़ गए 90 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज, तो मैंने 90 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज रख लिया, सेम डिस्टेंस है ना। तो यहाँ देखो 135, 90, और प्यारे बच्चों यहाँ हिंदी में कुछ गड़बड़ लग रही है मुझे, बच्चे की कितनी मतलब एरर को मैं ठीक करूँ, खैर तो इसे हटाओ, अलग अलग क्वेश्चन बना लेंगे, दोनों को मैं अलग अलग तरीके से करा दूंगा, टेंशन ना लो। यहाँ पे देखो 135 एंटी क्लॉकवाइज और फिर से 90 क्लॉकवाइज और 90 एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है, ये हमारे पास थे। और इसके बाद वो कहाँ जा रहा है, नॉर्थ में जा रहा है। पहले मैं इंग्लिश से सॉल्व कर देता हूँ, तो 90 से 90 कैंसिल हो गया ना भाई, तो कितना बचा 135 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज। अब मुझे एक बात बताओ, क्या उसने स्टार्टिंग का फेज रखा है? नहीं, उसने कहा है कि अब वो व्यक्ति कहाँ जा रहा है, नॉर्थ में जा रहा है, अब वो उत्तर की ओर जा रहा है, है ना, अब वो व्यक्ति कहाँ जा रहा है, नॉर्थ की ओर जा रहा है। तो प्यारे बच्चों एक बात समझो और यहां से इनिशिएट करो उसे। हमारे पास जो बचा है ना, हमें अगर इस क्वेश्चन का प्रारंभ से मतलब स्टार्टिंग की हमें direction दे रखी होती, स्टार्टिंग की दे रखी होती और हमें एंड की पूछ रहा होता, तो हम क्या करते, केवल इतना जो बोला है उतना टर्न करा देते, यानी कि 135 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज घुमा देते। लेकिन ये कर क्या रहे हैं, ये कर रहे हैं रिवर्स। क्या कर रहे हैं, अंतिम बोला गया है, अंतिम के बारे में बता रहा है कि अब वो नॉर्थ में जा रहा है, तो बताओ स्टार्टिंग में वो कहाँ चल रहा था, किस दिशा में उसने चलना स्टार्ट किया था। तो आप भी क्या करोगे, एंड से अगर आपको स्टार्टिंग पूछ रहा है तो प्यारे बच्चों आपको अपनी तरफ से कुछ ना करना, बस इस एंटी क्लॉकवाइज को क्लॉकवाइज या क्लॉकवाइज को एंटी क्लॉकवाइज, इसको रिवर्स कर देना है बस। जो वैल्यू बची है उसको वही रहने दो, ये बची किसमें है, एंटी क्लॉकवाइज में। आपने क्या करना है, इसको बस टर्न करा देना है, यानी कि क्लॉकवाइज का एंटी क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज का क्लॉकवाइज कर देना है। जितना डिग्री है उतना रहने दो और आपका आंसर ऑटोमेटिक आ जाएगा। मतलब यहाँ पर हमें बचा था वैल्यू जो हमारे पास थी वो थी 135 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज। आप इसे क्या कर लोगे, क्योंकि ये एंड से स्टार्टिंग पूछ रहा है तो आप इसे कर दोगे 135 डिग्री क्लॉकवाइज और बस इसे यहाँ से नॉर्थ से टर्न करा दो, ऑटोमेटिक आपका आंसर आ जाएगा। सी नॉर्थ में था फेस लास्ट में, बट हमने उसको न्यूट्रलाइज कर लिया, हमने सिचुएशन को चेंज कर लिया, हमने जस्ट उल्टा कर लिया, राइट। तो यहाँ से हमें कहाँ जाना है, 135 डिग्री क्लॉकवाइज जाना है। देखो यहाँ से यहाँ तक पहुँचते क्लॉकवाइज में तो ये कितना होता, 90 डिग्री होता। अभी कितना और चलना है, 45 और चलना है, तो 45 चलने के बाद हम यहाँ आ जाते हैं, ये 45 और हो गया, यहाँ से यहाँ तक 90 है ही, तो हमारे पास टोटल जो डिस्टेंस आ गया, यानी कि जो एंगुलर डिस्टेंस हमने कवर अप किया वो कितना, 135 किया। और ये direction क्या कहलाती है, तो सर ये तो होता है हमारे पास साउथ, ये होता है हमारे पास ईस्ट। तो आप इस पॉइंट की बात करोगे तो ये पॉइंट हमारा साउथ और ईस्ट के बीच में है, इसीलिए क्या होगा, साउथ ईस्ट होगा, हाँ या ना। सो आप आंसर कर सकते हो पर्टिकुलर क्वेश्चन के लिए साउथ ईस्ट, सिंपल वे, हाँ या ना। अच्छा अब बात कर लेते हैं हिंदी वाले के लिए, आ जाओ हिंदी वाले को भी फटाफट से देख लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अगर दो बार क्वेश्चन मिला है तो इसको देखो, मैं इसे नेगेटिव वे में नहीं लेता कि बच्चे ने टाइपिंग मिस्टेक कर दी है, नहीं यार दो क्वेश्चन हो गए अपने लिए, अब दूसरा भी सॉल्व कर देते हैं। चलो, एक व्यक्ति कुछ दूर चलने के बाद 135 अंश वामावर्त घूमा, वामावर्त मतलब एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है भाई, वामावर्त मतलब एंटी क्लॉकवाइज, 135 गया है, फिर कुछ दूरी चलता है, पुनः 90 डिग्री दक्षिणावर्त घूमा, यानी इसके बाद में वो जो है क्लॉकवाइज घूमता है कितना, 90 डिग्री, ठीक है। अब वो उत्तर की ओर चल रहा है। अब देखो हमारे पास और ज्यादा एंटिटी बोली नहीं गई है, तो हम जान सकते हैं कि यहाँ पर कौन बचा, 45 डिग्री एक्स्ट्रा बचा है एंटी क्लॉकवाइज में, और वो कहाँ चल रहा है, उत्तर की ओर, लास्ट में उत्तर की ओर चल रहा है ना। तो मैंने क्या बताया था, एंटी क्लॉकवाइज को क्लॉकवाइज कर लो और क्लॉकवाइज को एंटी क्लॉकवाइज, मतलब जस्ट रिवर्स कर देना है जो भी एंटिटी दी गई है, राइट। तो हमारे पास बचा है कितना, 45 डिग्री बचा है एंटी क्लॉकवाइज में। इसे कन्वर्ट करके, इसे रिवर्स करके क्या कर दूंगा, 45 डिग्री क्लॉकवाइज कर दूंगा। हाँ भाई, कहाँ बता रहे थे आप अपना चेहरा, नॉर्थ की ओर।
नॉर्थ की ओर चेहरा बता रहे थे, ये हमारे पास नॉर्थ है और नॉर्थ की ओर चेहरा था तो इसे 45 डिग्री कहाँ घूमो, क्लॉकवाइज घूम जाओ, क्योंकि हमने उसे चेंज कर लिया, उल्टे को रिवर्स कर लिया, यहाँ पर उसका चेहरा हो गया, यानी कि आंसर क्या हो गया, ये आंसर हमारे पास सर, ये हमारे पास ईस्ट होता है, ये हमारे पास नॉर्थ है, इनके बीच की एंटिटी को क्या कहेंगे हम लोग, नॉर्थ ईस्ट कहेंगे, यानी सिंपल आंसर हो गया। हिंदी वाले के लिए आंसर हो गया नॉर्थ ईस्ट, और इंग्लिश वाले के लिए आंसर क्या था हमारे पास, इंग्लिश वाले के लिए आंसर था साउथ ईस्ट और हिंदी वाले के लिए आंसर हो गया नॉर्थ ईस्ट। ठीक है, हो गए दोनों आंसर, डरने वाली कौन सी बात है। मैं उम्मीद करता हूं कि अगर आप, अगर अब आपको इस तरीके से क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज टर्म में कुछ एंगुलर मूवमेंट दिया जाएगा तो आप आसानी से सॉल्व कर पाओगे, और चाहे राइट में कितनी भी क्वांटिटी दे रखी हो, लेफ्ट में भी कितनी क्वांटिटी दे रखी हो, आराम से सॉल्व कर पाओगे। हाँ या ना? चले तो बस आज के इस सेशन में इतना ही, मिलेंगे अगले सेशन में एक नए video के साथ। तब तक के लिए शुक्रिया, धन्यवाद, गुड बाय।